आणि इन्हें क्वेस्टन कि शॉल्फ करना सिंदेन में लिखिया आए evaluate 7m प्लस 3mN when m is equal to 8 and n is equal to 1 यानि ही question उसांके मिले लाए 7m plus 3mN सही है इन्हें के solve करनों आए इन्हें के simplify करनों आए अहीं m जो value मिले लाए 8 है अहीं न जो value आए 1 यो m जो value 8, n जो value 1 जो कोई आसा इनमें put करना आ से, ठीका, पेरियों जो कोई आसा इते लिखाना आ से 7 m, आने m जी जगे तेसा bracket में m जो value पूट करना से, और आने एम जो वैलू आ है 8, तहे पे 8 फूट प्रकेना थे, उने गभाद मो कर बढ़ में सही मॉल्टिप्लिकेशन आता है पिलस कमपो वरी हिनने 10 के मल्टिप्लाय करना से 3 के 8 से मल्टिप्लाय करना से 3 8 से 24 24 के 1 से मल्टिप्लाय करना से 24 ही इंदो इते थियो 24 और यहना बिनी के PLUS करना से 56 PUSH तोनितिफ़ोर इसमाल इने के PLUS करना से 6 में 4 PLUS करना से 10, 1 मते वर इने 10 के PLUS करना से 8, 6 में 2 PLUS करना से 8, यानि movie sounds तो 0-80 थी वियों तो इना questionне जोन जो एंसर आहे हुआ है 80, और एकर options में चिसनना से तो option A रिक्वाही ATI यानि option A रिक्वाही न जो सही अंसर आही